Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो आप लोगों को पता है आज आपका test है unit-4 का, जो कि पॉलिटी से संबंधित है। सभी बच्चों ने अच्छे से तैयारी कर ली होगी। टाइम भी मैंने आपको काफ़ी दे दिया था, इससे ज़्यादा टाइम जो है वो नहीं दिया जा सकता क्योंकि आपका एग्जाम जो है वो नज़दीक है और आप लोगों का Syllabus जो है revision वो भी पूरी करवानी है। तो चलिए आज का test स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 1 है, संविधान को कब अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित किया गया? तो फटाफट से क्वेश्चन जो है उसको ध्यान से पढ़िए पहले। संविधान को कब अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित किया गया? अब ऑप्शन देखिए, 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1949, 26 नवंबर 1949 या 26 नवंबर 1950। तो बिल्कुल सही आंसर जो है वो आपको देना है क्योंकि आप लोगों को टाइम भी बहुत मिला था और याद भी आप लोगों ने कर लिया होगा। तो इसका आंसर जो है वो सही होगा 26 नवंबर 1949। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 2, किस समिति की सिफारिशों को आधार मानकर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया? तो कौन सी समिति की सिफारिशों को आधार मानकर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया? तो जिन्होंने याद किया उनको तो बिना ऑप्शन के ही आंसर आ गया होगा। फिर भी देखिए ऑप्शन, सरदार स्वर्ण सिंह समिति, अशोक मेहता समिति, सादिक अली समिति या हेगड़े समिति। तो देखिए आज हम 50 क्वेश्चन करेंगे, तो टाइम जो है उसको भी ध्यान में रखते हुए आपको आंसर सही और जल्दी से देना है। तो बिल्कुल इसका आंसर जो है वो सभी बच्चे सही कर रहे हैं और लगता है आज सभी की तैयारी बहुत अच्छे से है। तो आंसर सबका ही सही है, सरदार स्वर्ण सिंह समिति। नेक्स्ट है क्वेश्चन 3, भारत के संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्यों को सन्निहित किया गया है? भारत के संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है? ऑप्शन देखिए, भाग 5, भाग 3, भाग 4 क और भाग 6। तो आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन ए भाग 5, भाग 3, भाग 4 ए या भाग 6। तो इसका आंसर होगा भाग 4 ए, जो कि हमें देख के ही पता लग रहा है कि बाद में जोड़ा गया। ठीक है, तो मूल कर्तव्य भाग 4 क में सन्निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन 4, मूल कर्तव्य संविधान के भाग 4 का में किस अनुच्छेद में समाहित है? अब यहाँ पर अनुच्छेद पूछ लिए गए हैं, 52 का, 42, 50 का या 51 का, कौन सा अनुच्छेद है मूल कर्तव्यों के लिए? तो मूल कर्तव्य संविधान के भाग 4 का और अनुच्छेद इक्यावन क में समाहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव, भारतीय संविधान को अंगीकृत किया गया। ठीक है, तीन शब्द हम देखते हैं, अंगीकृत किया गया, अधिनियमित किया गया या आत्मर्पित किया गया। तो अब बताना है भारतीय संविधान को अंगीकृत किया गया किसके द्वारा? संविधान सभा के द्वारा, संसद द्वारा, लोकसभा द्वारा या राज्यसभा द्वारा। तो जिसने प्रस्तावना का मेरा जो लेक्चर है वो बहुत अच्छे से देखा है, तो मैंने प्रस्तावना का एक एक शब्द जो है उसका भी अर्थ आपको समझाया है। ठीक है, तो वहीं से प्रश्न जो है वो ये है, और प्रस्तावना में से कम से कम दो या तीन प्रश्न जो है वो आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो बिल्कुल इसका सही आंसर है संविधान सभा द्वारा, क्योंकि आप लोगों ने यदि नहीं ध्यान दिया है तो अब ध्यान देना, क्योंकि वहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट लिखा गया है कि दृढ़ संकल्प होकर हमारी इस हमारी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को इस एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। तो वहाँ पर आया था ये शब्द संविधान सभा द्वारा। क्वेश्चन सिक्स है, समान नागरिक संहिता का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? ऑप्शन है अनुच्छेद चवालीस, अनुच्छेद अड़तालीस, अनुच्छेद सैतालीस या अनुच्छेद चालीस। तो समान नागरिक संहिता rbse की बुक्स में राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत चार या पाँच अनुच्छेद जो है वो आपको लर्न करने को मैंने बोला था, उनको तो याद ही करिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो बिल्कुल राज्य के नीति निर्देशक तत्व से ये वाला अनुच्छेद लिया गया है। तो आंसर क्या होगा आपका? तो इसका आंसर जो है वो होगा सही अनुच्छेद चवालीस। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सेवन, आज के जो प्रश्न है वो आपके 2011 के बाद से अभी तक REET या आरटेट में आए हुए प्रश्न जो हैं वो भी शामिल हैं। ठीक है, जिससे आइडिया हो जाएगा क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाएँगे। भारत के संविधान के अनुच्छेद 40 का संबंध है। अब अनुच्छेद 40 के संबंध में पूछा है कि यह किससे संबंधित है? सहकारी सोसाइटियों के संवर्धन से, निःशुल्क विधिक सहायता से, पंचायती राज से या पर्यावरण संरक्षण से। तो किससे ये संबंधित है? तो जो बच्चे बहुत ध्यान से वीडियो देखते हैं, पढ़ते हैं, तो उनको तो अनुच्छेद देखकर ही पता लग गया होगा कि हमारे मूल कर, मूल कर्तव्य से है, मूल अधिकारों से है या राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से है। ठीक है, तो आंसर क्या होगा इसका? बिल्कुल सही आंसर जो है वो होगा पंचायती राज से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन एट, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? ठीक है, 1975 में। अब देखिए ध्यान से, बंधुत्व शब्द, अखंडता, समानता शब्द या संप्रभु शब्द। तो कौन सा शब्द जो है वो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था?
तो यदि आपको लो, आप लोगों को याद है कि किस संविधान संशोधन के तहत प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए थे, वो याद है तो इसका आंसर तो आप दे ही देंगे। बिल्कुल आंसर जो है इसका, कुछ बच्चों का सही, कुछ थोड़ा गलत जा रहे हैं। अब देखिए इसका आंसर क्या है, अखंडता। ठीक है, तीन शब्द अब भी याद कर लीजिए इसको बहुत अच्छे से कि प्रस्तावना में बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और अखंडता, ये तीन शब्द जोड़े गए। नेक्स्ट है प्रस्तावना में समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व, ये शब्द ग्रहण किए गए हैं। कहाँ से ग्रहण किए गए हैं, कहाँ से लिए हैं? फ्रांस से, जापान से, ब्रिटेन या ऑस्ट्रेलिया से। तो अब बच्चे बोलते हैं कि rbse की बुक में फ्रांस की क्रांति, रूस की क्रांति आप क्यों करा रहे हो, हमारे तो Syllabus में नहीं है। बच्चों ऐसा नहीं होता है कि Syllabus में बिल्कुल जो दिया हुआ है तो वही वही चैप्टर आपको याद करने हैं, उससे जो भी लिंक होते हैं वो भी आपको याद रखने होते हैं, इसीलिए मैंने वो चैप्टर आपको करवाया था। तो यदि आप लोगों ने उस चैप्टर को देखा है तो इसका आंसर भी आपको पता चल गया होगा। आंसर है इसका जो कि फ्रांस है। ठीक है, समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व जो है वो फ्रांस से हमने लिए हैं। नेक्स्ट है टेन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? तो बिल्कुल हमने देखा था वहाँ पर कि कुछ शब्द दिए गए थे प्रस्तावना में, तो उनकी स्वतंत्रता हमें है। अब देखिए आर्थिक स्वतंत्रता का वर्णन उसमें नहीं था, विचार का, विश्वास का या अभिव्यक्ति का। तो इसका आंसर क्या होगा? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? तो बिल्कुल इसका आंसर जो है वो ये होगा, यहाँ कंफ्यूजन है, आंसर होगा आर्थिक, क्योंकि प्रस्तावना हमारी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात करती है। ठीक है, स्वतंत्रता की नहीं। स्वतंत्रता हमें किसमें है? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन, निम्न में से किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, गोवा, सिक्किम या जम्मू कश्मीर। कहाँ पर समान नागरिक संहिता लागू है? तो देखिए rbse की बुक्स जो हैं जिनमें लगता है कि हम कैसे पढ़ेंगे, तो इसी तरीके से क्वेश्चन आंसर सीरीज मैंने आपको बनाकर दी कि आप क्वेश्चन पढ़ें और उसका सटीक आंसर जो है वो वहीं लर्न कर लें। ठीक है, तो ऑप्शन देखते ही आपको पता लग जाता है आंसर आपका क्या होता है। निम्न में से किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? आंसर क्या है इसका? गोवा।
नेक्स्ट ट्वेल्व है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में कौन सा क्रम सही है? तो ये भी प्रस्तावना से संबंधित है। ऑप्शन है धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, गणतंत्र, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, गणतंत्र, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष या गणतंत्र, और लास्ट है गणतंत्र, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। प्रस्तावना में जो भी शब्द हैं जो जहाँ पर लिखे गए हैं वो वहीं पर याद करने हैं क्रम से। तो इसका आंसर क्या होगा, सही क्रम क्या है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर जो है बिल्कुल ये आंसर इसका बिल्कुल सही होगा। देखिए सबसे पहले हमने क्या देखा था, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणतंत्र गणराज्य बनाने के लिए, ठीक है, ये शब्द जो है वो वहाँ पर लिखे हुए हैं, तो ये इसका सही उत्तर होगा। ट्वेल्व थर्टीन, क्वेश्चन थर्टीन है, 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान था। लोकतंत्रात्मक गणराज्य, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ये तो आपको पता चल ही गया है कि जो पंथ निरपेक्ष है वो बाद में जोड़ा गया, तो बी ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। अब आप इसका सही आंसर बताइए कि हमारा मूल संविधान जो था उसमें पहले कौन-कौन से शब्द जो है वो थे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य, ठीक है। और बाद में इनके बीच में ही तीन शब्द जोड़े गए थे। नेक्स्ट फोर्टीन है, संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किन नाम से किया गया है? ऑप्शन है भारत व इंडिया, भारत हिंदुस्तान व इंडिया या भारत हिंदुस्तान व इंडिया। तो बिल्कुल इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका आंसर होगा यही कि हमारे संविधान में भारत और इंडिया इन दो शब्दों का उल्लेख है, हिंदुस्तान शब्द का उल्लेख नहीं है। नेक्स्ट फिफ्टीन है, किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्य सम्मिलित किए गए? ऑप्शन है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छियासी, चवालीसवां संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, बावनवां संशोधन उन्नीस सौ पचासी, बयालीसवां संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर।
चलिए इसका आंसर जो है वो मैंने ही आपको बता दिया है और अब तक हमने ये याद भी कर लिया है कि मौलिक कर्तव्य बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत जोड़े गए और प्रस्तावना में भी तीन शब्द जो है वो इसी संविधान संशोधन के तहत जोड़े गए। चलिए ये तो मैंने ही बहुत ज्यादा जल्दबाजी कर दी। क्वेश्चन 16 है, भारतीय संविधान की उद्देशिका में सम्मिलित नहीं है। क्या सम्मिलित नहीं है? गणराज्य शब्द, जनवादी शब्द, समाजवादी शब्द या प्रजातांत्रिक शब्द। तो इन चारों में से कौन सा एक ऐसा शब्द है जो हमारी प्रस्तावना में नहीं है? तो इसका आंसर जो है वो क्या होगा? बिल्कुल इसका आंसर होगा जनवादी। हमने ये शब्द जो है वो नहीं पढ़ा। 17 है, भारतीय संविधान के भाग तीन को किसने संविधान की अंतरात्मा कहा? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू, सच्चिदानंद सिन्हा या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो किसने कहा है संविधान के भाग तीन जो कि मौलिक अधिकार से संबंधित है? किसने कहा संविधान की अंतरात्मा? तो देखिए इसका आंसर होगा भीमराव अंबेडकर। ठीक है, एक बात और है, हमारी प्रस्तावना जो है उसे संविधान की आत्मा कहने वाले थे पंडित ठाकुर दास भार्गव, इसे भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, मतदान का अधिकार या संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो इन चारों में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? क्योंकि चारों ही अधिकार हैं, तो यहाँ पूछा गया है मौलिक अधिकार नहीं है। तो चारों ही आंसर हमें सही लगते हैं कि हम देखिए समानता का अधिकार ये भी अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार ये भी अधिकार है, मतदान का अधिकार ये भी एक अधिकार है और संवैधानिक उपचारों का अधिकार ये भी एक अधिकार है। तो सही उत्तर जो है वो क्या होगा? तो इसका सही उत्तर जो है वो यही होगा और सबका सही है ये कि मतदान का अधिकार जो है वो हमारा मौलिक अधिकार नहीं, ये तो हमारा कानूनी अधिकार है। नेक्स्ट है 19, भारत निम्न में से एक मौलिक अधिकार नहीं है। निम्न में से एक मौलिक अधिकार नहीं है। फर्स्ट है भारत की प्रभुता बनाए रखने का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो इनमें से भी कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है वो चेंज हो जाती है, लेकिन हमें जो, हमने जो समझा वो कभी नहीं बदलता है। तो इसका आंसर जो है वो होगा कि यहाँ पर मौलिक अधिकार जो है वो है ऑप्शन बी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सी संस्कृति शिक्षा संबंधी अधिकार और डी संवैधानिक उपचारों का अधिकार। लेकिन ए जो है वो कोई मौलिक अधिकार नहीं है। नेक्स्ट है ट्वेंटी, संविधान निर्मात्री सभा की पहली बैठक कब आयोजित की गई? पहली बैठक 9 दिसंबर 1946, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, 26 जनवरी 1935। तो इन चारों में सबसे सही उत्तर क्या होगा? संविधान निर्मात्री सभा की पहली बैठक कब आयोजित की गई और अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो ये भी आपको याद रहना चाहिए। तो इसका आंसर जो है वो सबका ही सही है। इसका आंसर क्या है? 9 दिसंबर 1946। नेक्स्ट 21, संविधान के किस अनुच्छेद में उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों की भागीदारी का प्रावधान किया गया है? तो हमने rbse की बुक में देखा था कि वो कौन सा अनुच्छेद है, उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों की भागीदारी का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 43 है, 40 है, 43 ए है या अनुच्छेद 38 ए है। तो इन चारों में से कौन सा अनुच्छेद उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों की भागीदारी का प्रावधान करता है? तो इसका आंसर होगा, इसका आंसर जो है वो आप देखिए थोड़ा सा अपने आंसर जल्दी से लगाया करिए क्योंकि हमें 50 क्वेश्चन भी पूरे करने हैं। आंसर है इसका अनुच्छेद 43 अ। 22 है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित हम भारत के लोग, बिल्कुल पहला ही ये लाइन है जो हमें पढ़ने को मिलती है प्रस्तावना में। इससे क्या अभिप्राय है? संप्रभुता भारत के मुख्य न्यायाधीश में निहित है, संप्रभुता भारत के लोगों में निहित है, सी ऑप्शन संप्रभुता लोकसभा के अध्यक्ष में निहित है या संप्रभुता भारत के राजनीतिक दलों में निहित है। तो हम भारत के लोग से क्या अभिप्राय है? तो इसका आंसर क्या है कि हम भारत के लोग यानी भारत की जनता, तो संप्रभुता भारत के लोगों में निहित है, इसका ये अभिप्राय है। 23 है, भारत में संविधान में धर्मनिरपेक्ष का क्या अर्थ है? ऑप्शन है राज्य का धर्म से कोई संबंध नहीं है, राज्य का अपना धर्म है, राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है, या राज्य सभी धर्मों को मान्यता देता है परंतु अपना कोई धर्म नहीं है।
तो प्रस्तावना या उद्देशिका का जो टॉपिक मैंने अलग से पढ़ाया था, प्लेलिस्ट में देखिएगा, वहाँ वीडियो है प्रस्तावना का, वहाँ प्रस्तावना को बिल्कुल खोलकर मैंने आपको पढ़ाया है, एक एक शब्द का अर्थ बताया है। तो इसका आंसर है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है और राज्य सभी धर्मों को मान्यता देता है, ठीक है, ये इसका आंसर होगा। सी ऑप्शन जो है वो भी सही है, लेकिन डी जो है वो उससे भी ज्यादा सही है, क्योंकि राज्य सभी धर्मों को मान्यता भी देता है और अपना कोई धर्म नहीं है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान भाग चार का अनुच्छेद इक्यावन ए में नागरिकों के कितने मूल कर्तव्य वर्णित हैं? ऑप्शन है दस, बारह, ग्यारह या चौदह। तो यहाँ दो ऑप्शन में ही कंफ्यूजन रहता है, वो दो है बी और सॉरी ए और सी। तो आपको बताना है ए राइट होगा या सी राइट होगा। तो मैंने आपके लिए बिल्कुल आसान कर दिया है। तो इसका आंसर जो है वो आपने लगा लिया होगा। ऐसे क्वेश्चन के आंसर आप तुरंत आपको बताना होता है। तो आंसर है इसका वर्तमान में हमारे ग्यारह मूल कर्तव्य हैं, ठीक है, और पहले दस थे। नेक्स्ट है, नीति निर्देशक तत्व किस देश के संविधान की देन है? कौन से देश से हमने राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिए हैं? ऑप्शन है अमेरिका से, दक्षिण अफ्रीका से, ब्रिटेन से या आयरलैंड से। तो हमने कौन से देश से राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिए हैं? तो देखिए मौलिक अधिकार हमने यूएसए से लिए हैं तो और राज्य के नीति निर्देशक तत्व किससे लिए हैं? आंसर जो है वो इसका राइट है आयरलैंड। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया, ठीक है, भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें संशोधन जो है वो किया गया। हम अब तक कर चुके हैं, इसका आंसर आप बता देंगे जल्दी से। ऑप्शन देखिए, चवालीसवें संविधान संशोधन, पैंतालीसवें, बयालीसवें या छत्तीसवें संविधान संशोधन। तो उद्देशिका या हमारी प्रस्तावना में जो संशोधन हुआ तो वो कौन सा था? तो इसका आंसर जो है इसमें तो देर नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि अब तो हमें ये यहीं पर याद भी हो गया है कि बयालीसवें संविधान संशोधन 1976, जिसमें हमने तीन शब्द जोड़े प्रस्तावना में, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, और इसी संविधान संशोधन हमने मौलिक कर्तव्यों को भी जोड़ा। क्वेश्चन 27 है, किस अनुच्छेद के तहत उच्चतम न्यायालय मौलिक अधिकारों को संरक्षण करता है? तो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 30, अनुच्छेद 29, अनुच्छेद 32 या अनुच्छेद 31।
तो किस अनुच्छेद के तहत उच्चतम न्यायालय मौलिक अधिकारों को संरक्षण देता है? तो इसका आंसर जो है वो क्या है? अनुच्छेद 32, ठीक है। इसके तहत यदि हमारे मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो हम सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। क्वेश्चन 28 देखिए, निम्न में से कौन सा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है? समानता का अधिकार, प्राण व दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण, कानून के समक्ष बराबरी या समान कार्य के लिए समान वेतन। तो यहाँ कौन सा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है और बाकी तीन जो है वो नहीं है। तो आंसर जो है वो क्या होगा इसका? आंसर होगा समान कार्य के लिए समान वेतन, ठीक है। और बाकी जो है वो हमारे मौलिक अधिकार हैं। नेक्स्ट 29, भारत के संविधान की प्रस्तावना में दिए गए आश्वासनों का सही क्रम है। न्याय, स्वतंत्रता, समता या बंधुता। न्याय, समता, बंधुता या स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, समता, न्याय या बंधुता, समता, न्याय, स्वतंत्रता या बंधुता। तो, तो सही क्रम जो है वो क्या है? तो इसका सही क्रम जो है वो क्या होगा, इसमें थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा। तो प्रस्तावना में जो आश्वासन दिया गया है वो सबसे पहले बात करता है न्याय की, ठीक है। तो हमें तीन तरीके के न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। उसके बाद स्वतंत्रता, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। समता, किसकी समता? प्रतिष्ठा और अवसर की सम-, समता, ठीक है। उसके बाद सुनिश्चित करने वाली बंधुता यानी भाईचारे की भावना। तो ये इस तरीके से इसका सही क्रम होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 30, भारतीय नागरिकों को वर्तमान में कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं? पूछा है यहाँ पर वर्तमान में 8, 5, 6 या 9। भारतीय नागरिकों को वर्तमान में कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं? तो इसका आंसर जो है यहाँ तो बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा किसी को भी और सबका सही होगा, ये है 6, ठीक है। और मूल संविधान में 7 मौलिक अधिकार थे।
नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन के तहत संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की श्रेणी से हटा दिया गया? कौन सा संविधान संशोधन था? अठहत्तरवां संविधान संशोधन 2002, पैंसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, अट्ठानवे संशोधन उन 2015 या चवालीसवां संविधान संशोधन 1978। तो किस संविधान संशोधन के तहत तो संपत्ति के मूल अधिकार को हटा दिया गया मूल अधिकारों की श्रेणी से? तो इसका आंसर क्या होगा? तो ये तो सबका ही सही है, ये है चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के तहत हटा दिया गया मूल अधिकारों से और अब ये 300 ए अनुच्छेद में शामिल है। ठीक है, तो मौलिक अधिकारों से इसे हटा दिया गया है, संपत्ति के मूल अधिकार को, इसे कानूनी रूप दे दिया गया है। नेक्स्ट है 32, भारत संविधान के कौन से भाग में मौलिक अधिकारों का उल्लेख है? तो किस भाग में है मौलिक अधिकारों का? भाग पांच, भाग तीन, भाग चार या भाग दो? तो ये तो किसी का भी गलत नहीं होगा, ऐसी उम्मीद करती हूँ कि भारत संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का उल्लेख है। तो इसका आंसर जो है वो सबने लगाया और सबका ही सही है, भाग तीन। नेक्स्ट थर्टी थ्री, मौलिक अधिकार क्या है? वाद योग्य है, अवाद योग्य, लचीले हैं या कठोर हैं? तो क्वेश्चन जो बहुत सरल है, लेकिन ऑप्शन को देखकर गलत भी हो सकता है, लेकिन आपको सही आंसर देना है। तो इसका आंसर जो है वो होगा मौलिक अधिकार वाद योग्य हैं, यानी परिवर्तनीय है। ठीक है, तभी बाद में इसमें संशोधन करके जोड़े भी गए हैं। और अवाद योग्य मतलब परिवर्तनीय नहीं है, तो वो कौन है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व। नेक्स्ट है, जब किसी व्यक्ति को पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया जाता है तो कितने समय में निकटतम न्यायाधीश के समक्ष प्रस्तुत करना होता है? तो वो समय बताना है 48 घंटे में, 36 घंटे में, 24 घंटे में या 12 घंटे में। तो इसका आंसर इसका आंसर जो है वो होगा, फटाफट से करना है हमको क्योंकि हमें 50 क्वेश्चन जो है वो पूरे करने हैं। आंसर जो है वो इसका होगा 24 घंटे। नेक्स्ट है 35, समानता का अधिकार किन अनुच्छेदों में है? अनुच्छेद 14 से 18, अनुच्छेद 19 से 22, अनुच्छेद 23 से 24 या अनुच्छेद 25 से 28। समानता का अधिकार जो कि हमारा सबसे पहला मौलिक अधिकार है, ठीक है। अब इससे ही आपको पता लग गया होगा आंसर। तो आंसर जो है वो इसका होगा अनुच्छेद 14 से 18, ठीक है। नेक्स्ट है 36, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत छुआछूत अपराध घोषित किया गया है? जिस, ठीक है, अस्पृश्यता। तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता का अंत जो है वो किया गया है? ऑप्शन है 17, 32, 8 या 22। तो इसका आंसर जो है वो लगभग सही है सभी का कि अनुच्छेद 17 के तहत छुआछूत या अस्पृश्यता का अंत किया गया, जो कि एक समानता के अधिकार के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है 37, वह संवैधानिक संशोधन जो शिक्षा के अधिकार से संबंधित है। बावनवा संशोधन, छियासीवा संविधान संशोधन, इकसठवां संविधान संशोधन या अड़सठवां संविधान संशोधन। तो वो कौन सा संविधान संशोधन है जो कि शिक्षा के अधिकार से संबंधित है? तो आंसर क्या होगा इसका सही? इसका आंसर जो है वो होगा छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के तहत शिक्षा के अधिकार को अनुच्छेद 21 ए में सम्मिलित किया गया। नेक्स्ट है 38 क्वेश्चन, भारत एक गणतंत्र है, इसका क्या अभिप्राय है? भारत राज्यों का संघ है, अंतिम सत्ता जनता में निहित है, शासन में जनता की सहभागिता है या भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। तो हमने इससे पहले जो क्वेश्चन किया था कि हम भारत के लोग, उसका अर्थ क्या था कि अंतिम सत्ता जनता में निहित है। अब ये ऑप्शन तो होगा नहीं, बाकी तीन ऑप्शन में से बताइए कि गणतंत्र का अर्थ क्या है। एक होता है लोकतंत्र और एक होता है गणतंत्र।
तो यहाँ पर जो आंसर होगा कि भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है कि भारत में वंशानुगत शासन व्यवस्था नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट थर्टी नाइन क्वेश्चन है, प्राण व दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद तेरह, अनुच्छेद बाईस, अनुच्छेद इक्कीस या अनुच्छेद ग्यारह। अब ये हमारा स्वतंत्रता का अधिकार है, तो कौन सा अनुच्छेद है जो प्राण व दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार को बता रहा है? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर जो है वो होगा अनुच्छेद 21। नेक्स्ट 40। अब हम 40 क्वेश्चन पर आ चुके हैं और लगभग सभी के ही आंसर सही जा रहे हैं। लास्ट में बताना है आपको कितने आपके सही गए। कौन से अनुच्छेद आपातकाल में भी निलंबित नहीं होते हैं? इसको मैंने बहुत बार आपको समझाया था। अनुच्छेद 15 और 16, अनुच्छेद 18 और 19, अनुच्छेद 25 और 26 और अनुच्छेद 20 और 21। कौन से वो दो अनुच्छेद हैं जो कि आपातकाल में भी निलंबित नहीं होते हैं? तो इसका आंसर जो है वो तो देखकर ही पता लग जाता है, क्योंकि हमने याद किया है इसका आंसर। इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा अनुच्छेद 20 और 21। ठीक है, अनुच्छेद 20 और 21 जो है वो आपातकाल में भी निलंबित नहीं होते हैं और इसी स्थिति में जो उच्च न्यायालय है उसके अधिकार जो है वो उच्चतम न्यायालय से भी अधिक हो जाते हैं। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कारखानों में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध करता है? तो वो कौन सा अनुच्छेद है? ऑप्शन है अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 24, अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 18। तो अभी हमने देखा था क्वेश्चन में अनुच्छेद 17 छुआछूत अस्पृश्यता से संबंधित है। अब ये तो रॉन्ग हो जाता है, बाकी तीन बचते हैं, इनमें से कौन सा है जो बालकों के कारखानों में कार्य करने की वजह से, ठीक है, प्रतिषेध करता है, यानी कि जो बच्चों को बाल श्रम के लिए प्रतिषेध करता है। तो इसका आंसर जो है वो क्या होगा? आंसर होगा अनुच्छेद 24। अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 24 दोनों ही शोषण के विरुद्ध अधिकार से संबंधित हैं। नेक्स्ट है 42, मौलिक अधिकारों का संरक्षक है कौन है संरक्षक? सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, उपरोक्त दोनों या संसद। तो हमारे जो मौलिक अधिकार है उनको संरक्षक कौन प्रदान करता है?
तो इसका आंसर जो है वो क्या होगा? इसका होगा उपरोक्त दोनों, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद 32 के तहत हमारे मौलिक अधिकारों का संरक्षण करता है और उच्च न्यायालय 226 के तहत। नेक्स्ट देखिए, संपत्ति का अधिकार एक है, क्या है? मौलिक अधिकार है। अब मौलिक अधिकार तो नहीं रहा, ये हमने इतने सारे क्वेश्चन में देख लिया, ये ऑप्शन तो नहीं होगा। नैसर्गिक अधिकार मतलब प्राकृतिक अधिकार है, कानूनी अधिकार है या इनमें से कोई नहीं। तो जिस तरीके से मैंने आपको ऑप्शन बताया है, आंसर आपको पता चल ही गया है कि संपत्ति का अधिकार जो है वो कैसा अधिकार है। अब यह एक, अब किसी का भी गलत नहीं होगा क्योंकि मौलिक अधिकार जो है वो उसमें संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत। ये ऑप्शन नहीं रहा, तो इसका आंसर क्या है? कानूनी अधिकार है। यह नैसर्गिक अधिकार यानी प्राकृतिक अधिकार भी नहीं है। नेक्स्ट है नीति निर्देशक सिद्धांत हैं। अब ये क्या है? वाद योग्य है यानी परिवर्तनीय योग्य है, वाद योग्य नहीं है, राज्य को प्राप्त एक अधिकार है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका मैंने जब आपको चैप्टर कराया था तब भी मैंने आपको बताया था कि नीति निर्देशक सिद्धांत यानी नीति निर्देशक तत्व जो है वो क्या है। मौलिक अधिकार हमको अधिकार प्राप्त है, ठीक है, लेकिन नीति निर्देशक तत्व जो है वो क्या, इसका आंसर सी होगा, राज्य को प्राप्त अधिकार है। जैसा कि पता चलता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, तो जिन्होंने सी लगाया है उनका तो गलत है। इसका आंसर है वाद योग्य नहीं है, ये राज्य को प्राप्त अधिकार नहीं है बल्कि क्या है, गाइडलाइन है, उनको दिए गए एक निर्देश हैं, ठीक है, जिनके लिए भी वो वाद्य नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 45, बाल अधिकार संरक्षण आयोग कानून किस वर्ष बना? 2005, 2008, 2014 या 1998। तो ये कानून जो है वो कब बना? एक होता है अधिनियम, ठीक है, यहाँ क्या पूछा है? बाल अधिकार संरक्षण आयोग कानून, तो ये कानून का रूप इसने कब लिया? आंसर है इसका 2005। नेक्स्ट है 46, स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत कब हुई? अब ये हम लाइन जो है वो कई बार न्यूज़पेपर में भी पढ़ लेते हैं, rbse की बुक्स में तो हमने पढ़ा ही है। तो इसकी शुरुआत कब हुई? 30 नवंबर 2019, 2 अक्टूबर 2019, 2 अक्टूबर 2014 या 30 सितंबर 2018।
तो आंसर क्या होगा इसका? दो ऑप्शन तो मैं ही आपके रॉन्ग कर देती हूँ, ए और डी, ठीक है। गांधी जयंती के समय स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत हुई थी। अब आपको दो ऑप्शन में से बी और सी में से आपको सही आंसर बताना है और आपका आंसर जो है वो सही होगा 2 अक्टूबर 2014। नेक्स्ट है 47, ऐसे देश जिनका संविधान लिखित है वो कौन-कौन से देश हैं? फ्रांस और भारत, भारत और यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका व ब्रिटेन, और लास्ट है ब्रिटेन, भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका। तो किसका संविधान लिखित है? तो मैंने बहुत अच्छे से बताया था किसका संविधान सबसे छोटा है, किस देश का संविधान सबसे बड़ा है, ठीक है, कौन सा संविधान जो है वो अधिक लचीला है। तो इसका आंसर जो है वो होगा भारत और यूएसए, भारत व संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान जो है वो कैसा है? लिखित है। 48 है, जो व्यापारी बड़ी मात्रा में सामान खरीदकर छोटे व्यापारियों को बेचते हैं उनको क्या कहते हैं? थोक व्यापारी, खुदरा व्यापारी, हाट व्यापारी या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर जो है वो होगा थोक व्यापारी। नेक्स्ट 49, वर्तमान में वयस्क मताधिकार की न्यूनतम आयु कितनी है? तो ये तो हम सबको ही पता है, हम सभी वोट देते हैं। 18 वर्ष, 16 वर्ष, 21 वर्ष या 15 वर्ष। अब इसमें से तो किसी का भी गलत नहीं होगा क्योंकि हम सभी मत का अधिकार रखते हैं और हम दे भी रहे हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? न्यूनतम आयु क्या होगी? तो कम से कम क्या होनी चाहिए? 18 वर्ष होनी चाहिए, 16 वर्ष होनी चाहिए, 21 वर्ष या 15 वर्ष। यहाँ दो ही ऑप्शन में कंफ्यूजन रहता है, 18 या 21। तो याद रखिएगा और आप लोगों को याद भी है, आंसर है ए ऑप्शन 18 वर्ष। नेक्स्ट है, ये आपका अंतिम प्रश्न है, 26 जनवरी को झंडा किसके द्वारा फहराया जाता है? प्रधानमंत्री के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा, लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा या निर्धारित नहीं, यानी कोई भी फहरा देते हैं। तो देखिए 26 जनवरी को हमारा संविधान बना था, ठीक है। अब यहीं से आपको आइडिया लग जाना चाहिए कि झंडा जो है वो कौन फहराएँगे, प्रधानमंत्री फहराएँगे, राष्ट्रपति फहराएँगे या लोकसभा अध्यक्ष फहराएँगे।
तो इसका आंसर होगा हमारे राष्ट्र के जो अध्यक्ष हैं राष्ट्रपति, वो 26 जनवरी को झंडा फहराएँगे और 15 अगस्त को प्रधानमंत्री के द्वारा। तो आपको बताना है आज आपने 50 में से कितने सही किए हैं और यहीं से प्रश्न आपके आएँगे। फोर्थ यूनिट आपकी आज कंप्लीट होती है, आपकी रिवीजन भी पूरी होती है और यहाँ पर फोर्थ यूनिट के लिए मेरा काम भी पूरा होता है। नेक्स्ट फिफ्थ यूनिट के लिए आपको बता दिए जाएँगे कौन से चैप्टर जो है वो आपको याद करने हैं, जिससे कि आप और भी अच्छे तैयारी कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.